पंजाब में तीर्थ यात्रा योजना को पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में दी गई चुनौती। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे पीएम मोदी। अधीर रंजन चौधरी का गृह मंत्री शाह से सवाल, कब वापस ले रहे हैं पीओके। तेलंगाना में चुनाव आयोग ने डीजीपी अंजनी कुमार का सस्पेंशन किया रद्द। राजस्थान में बीजेपी विधायक अमृतलाल मीणा का दावा, चौंकाने वाला होगा सीएम के नाम का फैसला। पाकिस्तान के डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी कैंपस पर कई आत्मघाती हमले। कर्नाटक में फिर उठी पंचमशाली लिंगायत कोटा की मांग, कांग्रेस को समुदाय का अल्टीमेटम। राजस्थान में विधायक दल की बैठक से पहले वसुंधरा से मिलने पहुंचे बीजेपी विधायक गोपाल शर्मा। केरल में राज्यपाल के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले सत्रह एसएफआई वर्कर्स के खिलाफ केस दर्ज। पाक खैबर पुख्तूनख्वा में आतंकियों ने किया सुसाइड अटैक, सुरक्षा बलों के तीन जवानों की हुई मौत। रांची में नाबालिग को अगवा कर किया गया गैंगरेप, आठ लोगों पर आरोप। दिल्ली एनसीआर का एक्यूआई पहुंचा गंभीर कैटेगरी में, विजिबिलिटी भी हुई कम। यमन में हूती विद्रोही ने क्रूज मिसाइल से नॉर्वे के जहाज पर किया अटैक। इजराइल के लेबनान में सफेद फास्फोरस इस्तेमाल करने के रिपोर्ट पर अमेरिका चिंतित। कांगो में भारी बारिश और भूस्खलन के बाद कई घर ढहे, चौदह लोगों की मौत। इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका दूसरा T twenty match Port Elizabeth में खेला जाएगा। आज भारत से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन पर वैश्विक भागीदारी में मेजबानी करेगा। ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण ने बिल्डरों की खरीदारों के मुद्दों को सुलझाने के लिए आज बुलाई बैठक। अमरावती में फाइबर नेट घोटाले मामले में चंद्रबाबू नायडू के अंतरिम जमानत याचिका पर होगी सुनवाई।
दिल्ली के कश्मीरी गेट इलाके में ऑटो स्पेयर पार्ट्स के गोदाम में लगी आग, कोई हताहत नहीं। मऊ में अब्बास अंसारी के भड़काऊ भाषण के मामले में ए सी जी एम कोर्ट आज आरोप करेगा तय। मुंबई के पूर्व मेयर दत्ता दलवी बारह दिसंबर तक न्यायिक हिरासत में, मामले की सुनवाई होगी आज। मिजोरम विधानसभा का सत्र आज से होगा शुरू। राजस्थान के जयपुर पहुंचे बीजेपी के पर्यवेक्षक राजनाथ सिंह। राजस्थान में बीजेपी विधायक कालूराम मेघवाल का दावा, वसुंधरा राजे ही बनेंगी सी एम।